तो इंडिया और कुवैत का आखिरी ग्रुप मैच ड्रॉ हो गया है। सैफ चैंपियनशिप में इंडिया की एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस रही अगेंस्ट अ कुवैत साइड जो कि एक अच्छे रन ऑफ फॉर्म से आ रही थी और उनके अगेंस्ट इस तरीके की परफॉर्मेंस देना एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव साइन है। Again the main man himself scoring the goal और जिस तरीके से गोल स्कोर किया है कॉर्नर पे वॉली मारना दिखाता है कि क्या क्वालिटी और क्या टैलेंट पोजेस करते हैं। एंड uh, मतलब जितना भी अब उनके करियर का टाइम बचा I think uh, हमको एंजॉय करना चाहिए, हमको एक एक मैच देखना चाहिए uh, जितना भी वो अब खेल पा रहे हैं और रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं अभी भी इस एज में। एंड I think 39 के हो जाएंगे वो अगस्त में। 92 इंटरनेशनल गोल्स हो गए हैं सुनील छेत्री सर के, तो इससे बढ़िया बात कुछ हो नहीं सकती हमारे लिए। हाँ, लास्ट में ज़रूर एक अनफॉर्चुनेट ओन गोल कहूँगा मैं जो अनवर अली से हुआ और I think उसमें उनकी गलती नहीं थी, किसी की भी गलती नहीं थी। It was a unfortunate incident, जो बॉल का बाउंस था क्लियर करते समय उनसे जो बॉल है अपने ही नेट में चली गई, तो होता है, those things happen. और एक चीज़ जो अच्छी लगी, जो इस तरीके का सपोर्ट उनको मिला सोशल मीडिया पे और मैच के बाद स्पेशली सुनील छेत्री सर से, तो कैप्टन केम फॉरवर्ड और जिस तरीके से क्राउड भी उनको चेयर कर रही थी, इससे दिखता है कि एक सेंस ऑफ यूनिटी, एक सेंस ऑफ टुगेदरनेस है टीम में। और अगर हम बात करें इंडिया की परफॉर्मेंस की, तो ऑल इन ऑल एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी। I don't think so कि हमने कुछ ज़्यादा क्लियर कट चांसेस दिए कुवैत को, और एक बहुत ही ज़्यादा अटैकिंग टीम है, उसके हिसाब से हमने बहुत ही अच्छा डिफेंड किया। एक जो चीज़ मुझे थोड़ी सी, जैसे मैंने अगेन मैं कह रहा हूँ कि जो थोड़ी सी मुझे मतलब लगती है कि इम्प्रूव कर सकते हैं हम, वो है हमारी फिनिशिंग फाइनल थर्ड में। I think हम शॉट्स बहुत लेते हैं, लेकिन उन शॉट्स की क्वालिटी और बेटर हो सकती है। हाँ, इस ड्रॉ का मतलब ये होता है कि हमने ग्रुप टॉप नहीं किया है, लेकिन ठीक है, लेबनान से ही होगा। अगर लेबनान ग्रुप टॉप करेगी, 99% कंफर्म है कि लेबनान अपना ग्रुप टॉप करेगी, तो लेबनान से अगर सेमीफाइनल होता है हमारा तो कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि अभी रिसेंटली ही हमने उनको इंटर कॉन्टिनेंटल कप के फाइनल में हराया था। एक जो चीज़ देखने में मज़ा आ रहा है, जो पैशन और एक आग दिख रही है फील्ड पे, जो लास्ट में हुआ, जिस तरीके से रहीम अली को रेड कार्ड मिला और सहल को जब धक्का दिया कुवैत के प्लेयर ने और उनके प्रोटेक्शन में वो आए, और उसके पहले अगर हम बात करें तो इगोर स्टीमैच को जिस तरीके से <laughs> फिर से एक रेड कार्ड मिलता है, तो पता चल रहा है कि कितना पैशन और कितना जुनून झोंक रखा है कोच ने इस टीम में, और बहुत अच्छा इंडिया खेल रही है। I think हम सब अग्री करेंगे कि बहुत टाइम बाद हमने इंडिया को कंसिस्टेंटली इतना अच्छा खेलते देखा है। तो I just hope कि ये एक पर्पल पैच ना हो, क्योंकि हमेशा ऐसा होता है कि हम एक ठीक ठाक रन ऑफ रिजल्ट्स पे जाते हैं, उसके बाद वापस से जो हमारी सिचुएशन है सेम हो जाती है। तो I just hope कि हम इससे बिल्ड करें, ये जो हमने मोमेंटम पकड़ा हुआ है ना, I believe हम जीत जाएंगे सैफ चैंपियनशिप, और ऑब्वियसली मुश्किल होगा। I think हमारा फाइनल कुवैत से ही होगा, तो कुवैत के अगेंस्ट अगर हमारा फाइनल होता है तो I think it is going to be a difficult game, लेकिन I believe we can win the whole thing. और सैफ चैम्पियनशिप जीतने के बाद हमको एक नेसेसरी बूस्ट मिलेगा। उसके बाद दो टूर्नामेंट है जिसकी मैंने बात करी थी, जीतते भी नहीं है तो एटलीस्ट उसमें एक अच्छी परफॉर्मेंस देना मोमेंटम बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी। और हमने बहुत बार देखा है कि एक जब हम स्पीड पकड़ते हैं ना तो उस पर कैपिटलाइज नहीं कर पाते। तो देखते हैं कि एशिया कप में इन रिजल्ट्स का क्या फ़र्क पड़ता है और किस तरीके से ये हमारे लिए एशिया कप में कॉन्फिडेंस को कैरी करते हैं। तो Asia Cup is the biggest thing right now जो हमारे सामने है अभी, जो अगले छः महीने में होने वाली है, जनवरी में जैसा एशिया कप स्टार्ट होगा, तो उसके लिए ये प्रिपरेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उस टूर्नामेंट में ये परफॉर्मेंसेस का ट्रांसलेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखते हैं क्या होता है, but I was quite happy with the performance. दिख रहा है कि कोच जिस तरीके से कमांड कर रहे हैं टीम को और जिस तरीके का पैशन दिखा रहे हैं और वो एक मच नीडेड फायर जो चाहिए हमको वो दिख रही है, तो वो देख के अच्छा लग रहा है। अब दूसरी न्यूज़ है ट्रांसफ़र को लेके, तो Declan Rice के लिए 105 मिलियन की आर्सेनल ने बिड सबमिट कर दिया है, 100 million plus 5 million in add ons है। तो अभी एक दो दिन पहले मैन सिटी ने भी बिड किया था Declan Rice के लिए अराउंड 90 मिलियन, जो रिजेक्ट कर दिया था वेस्ट हैम ने। I think Arsenal को तो गोज विदाउट सेइंग कि बहुत ही ज़्यादा सख्त ज़रूरत है Declan Rice की, गिवन the fact कि जाका ऑलरेडी जा चुके हैं, थॉमस पार्टे का कुछ कंफर्म नहीं है कि वो रुकेंगे कि जाएंगे सऊदी अरेबिया से, जैसे उनके लिंक आ रहे हैं, फिर यूवेंटस भी इंटरेस्टेड है। तो Declan Rice का तो इन केस पार्टे रहते भी हैं क्लब में तो भी मुझे लगता है कि Declan Rice का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आर्सेनल के लिए। और काय हैवर्ट्स ऑलरेडी साइन कर लिया है आर्सेनल ने। उसके बाद हम Declan Rice की बात करें तो अगर ये डील होती है 105 मिलियन की तो ऑलरेडी मतलब 170 मिलियन आप देख सकते हैं कि स्पेंड हो जाएगा आर्सेनल की साइड से, which is massive. I think finally वो रियलाइज़ कर रहे हैं कि उनको किस एरिया में स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। I still think एक प्रॉपर नंबर नाइन की और ज़रूरत है आर्सेनल को, बट uh, देखते हैं क्या वो करेंगे उस एरिया में। और एक सेंटर बैक और चाहिए मुझे ऐसा लगता है, because हमने देखा था जब सलीबा को इंजरी हुई तो किस तरीके से स्ट्रगल किया था। या तो एक सेंटर बैक ले आए या एक राइट बैक ले आए, तो बेन वाइट जो है फिर वो जो बचा हुआ रोल होगा उसको प्ले कर सकते हैं। या तो अगर सेंटर बैक आपके पास होगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर आप बेन वाइट को राइट बैक खिला सकते हैं। नहीं तो अगर आपके पास सेंटर बैक नहीं है तो आप बेन वाइट को अगर सेंटर बैक खिलाएंगे तो फिर आपके पास राइट बैक पे वो जो होल है वो रहेगा अभी भी। तो मुझे लगता है कि आर्सेनल के लिए Declan Rice की तो साइनिंग मस्ट है। और फाब्रिजियो ने भी बोला है कि कुछ चीज़ें जो हैं वो इंटरनली डिस्कस और क्लैरिफाई करनी है आर्सेनल और वेस्ट हैम को, स्पेशली जो डील का स्ट्रक्चर है उसके ऊपर। कुछ चेंजेस होंगे छोटे से 105 मिलियन की बिड में, बट ये इनफ होगा। और अभी भी वेस्ट हैम जो है वो सिटी का वेट करेगी, तो एक बिडिंग वॉर चाह रही है और वो देख रहे हैं कि अगर मैन सिटी लास्ट में आके ओवर बिड कर दे आर्सेनल को तो शायद उनको और पैसा मिल जाए Declan Rice के लिए फॉर अ प्लेयर जो लास्ट ईयर में है अपने कॉन्ट्रैक्ट के। तो वेस्ट हैम भी I think जितना ज़्यादा निचोड़ सकती है, जितना ज़्यादा लेवरेज कर सकती है इस ट्रांसफ़र को वो कर रहे हैं। और एक साल बचा है कॉन्ट्रैक्ट में और उसके लिए जब हम माउंट की बात करते हैं कि भाई पैंसठ तो बहुत ज़्यादा है तो 105 तो बहुत ही ज़्यादा है। अगर एक साल बच रहा है राइस के कॉन्ट्रैक्ट में I think West Ham बहुत ज़्यादा <laughs> यहाँ पर मतलब पुश कर रही है क्लब्स को। तो लेकिन जैसा मॉडर्न फुटबॉल में बोला जाता है you got to do what you got to do सीधी सी बात है, पैसे से सब कुछ चलता है और अगर आपको अपनी टीम को कॉम्पिटिटिव रखना है तो Declan Rice जैसा प्लेयर आपको लाना ही पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। एक जो बहुत ही भयंकर रूमर आया मतलब अब इसको हम एड्रेस करें कि नहीं करें कि Mbappe to Liverpool मतलब Liverpool Mbappe के लिए रियल मैड्रिड को 250 मिलियन प्लस 50 मिलियन इन एडॉन्स देने को तैयार है 300 मिलियन की बिड मारेंगे। तो ये तो देखिए मतलब सुन के ही बड़ा अजीब लगता है। फिर उसके बाद ये भी न्यूज़ आती है कि वेलवर्डे में भी इंटरेस्टेड है Liverpool 90 मिलियन तक की बिड वेलवर्डे की भी आ सकती है। तो देखिए ऑलरेडी मैकेलिस्टर ले लिया है Liverpool ने, खेफरन तुरम की बात चल रही है, रोमियो लाविया से लिंक्ड है। तो I think these are the realistic targets जो Liverpool आएंगे। ये Mbappe और वेलवर्डे की, मतलब वेलवर्डे मैं फिर भी मान लूँ एक बार को कि शायद पॉसिबल है, लेकिन Mbappe तो किसी भी एंगल से रियलिस्टिक नहीं है। Liverpool एक ट्रांसफर विंडो में 400 से 500 मिलियन खर्च नहीं करेगी। अगर उन्होंने कर दिया तो ये एम्बिशन दिखाता है ओनर्स का, और I don't think so कि Liverpool का चैंपियंस लीग में ना होना एक रोड़ा बनेगा उनके लिए। मुझे लगता है कि वो प्लेयर्स को कन्विंस कर सकते हैं, जिस तरीके का उनका प्रोजेक्ट है, जो मैनेजर है, वो मुझे नहीं लगता है कि चैंपियंस लीग एक हर्डल होगा उनके लिए प्लेयर्स को लाने के लिए। अगर उनको सीरियसली Mbappe के पीछे अगर वो पड़ते हैं तो वो ला भी सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन मुझे लगता नहीं कि ये होगा, गिवन the history Liverpool जिस तरीके से ट्रांसफ़र मार्केट में काम करती है, जिस तरीके का वो पैसा खर्च करता है, मुझे नहीं लगता कि ये होगा। वेलवर्डे फिर भी एक बार को मैं कंसिडर कर सकता हूँ कि शायद हो जाए, बट Mbappe तो बिल्कुल नहीं होगा। <laughs> तो ये पता नहीं रूमर ही कैसे आ रही है, समझ नहीं आ रहा है। I think bore हो रहा है जर्नलिस्ट, कुछ है नहीं करने के लिए, तो कुछ भी बना दी जिससे थोड़ा सा ट्रैक्शन मिल जाए, हम जैसे लोगों को कंटेंट मिल जाए थोड़ा सा बात करने के लिए, बस यही लगता है मुझे, और तो कुछ नहीं है। बाकी आपकी क्या राय है इन सब चीज़ों पे, please do let me know in the comment section. और, और कुछ आता है इंटरेस्टिंग और कुछ बात होती है तो मिलते हैं फिर, बात करते हैं आपसे। चलिए, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर एंड पीस।